Welcome direction study point. दोस्तों, आपको Bihar SSC inter level mains exam के लिए हमारे चैनल पर लगातार वीडियो दी जा रही है और हम आपको रोज़ सुबह जो है bihar_gk के इंपॉर्टेंट बीस प्रश्न देते हैं जो कि एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। दोस्तों, इससे आपकी जो प्रैक्टिस है वो लगातार होती रहती है, चाहे आसान क्वेश्चन हो चाहे मुश्किल हो, लेकिन इससे जो आपकी प्रैक्टिस है लगातार बनी रहेगी, जिससे आपके दिमाग में क्वेश्चन लगातार रहेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। आप भी इसमें से कितने प्रश्न सही करते हैं हमें ज़रूर बताइएगा। तो आइए देखते हैं। हमारा पहला प्रश्न है, विक्रमशिला विश्वविद्यालय किस विषय की पढ़ाई विशेष रूप से होती थी? यानी कि विक्रमशिला विश्वविद्यालय में किस विषय की पढ़ाई विशेष रूप से होती थी? पहला है बौद्ध धर्म, विज्ञान, तंत्र विज्ञान या फिर खगोल। तो देखिए सही आंसर क्या हो जाएगा? जो हमारा विक्रमशिला विश्वविद्यालय है, देखिए यहाँ पर व्याकरण, पहला हमारा क्या होता था, व्याकरण की पढ़ाई होती थी, न्याय की पढ़ाई होती थी, दर्शन की पढ़ाई होती थी और तंत्र विज्ञान की पढ़ाई होती थी। तो इस हिसाब से हमारा सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी तंत्र विज्ञान यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा, जो हमारा विक्रमशिला विश्वविद्यालय है। यहाँ पर व्याकरण, न्याय, दर्शन और तंत्र विज्ञान की पढ़ाई होती थी। अगर हम बात करें विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की थी, कई बार पूछा गया है। तो विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की थी? पाल वंश के शासक धर्मपाल। जी हाँ, पाल वंश के शासक धर्मपाल ने जो है विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना की थी। ये भी पॉइंट आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट रूप से याद रखना है। दोस्तों, अगर आपने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो हमारे वीडियो को जरूर शेयर करिएगा। आइए दोस्तों अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न हमारा है, महात्मा बुद्ध ने अपना प्रथम धर्म चक्र प्रवर्तन किस स्थान पर दिया था? देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, आपने ज़रूर इसको पढ़ा होगा। तो महात्मा बुद्ध ने अपना पहला उपदेश कहाँ पर दिया था? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी सारनाथ में। महात्मा बुद्ध ने सारनाथ में अपना पहला उपदेश दिया था, जिसे धर्मचक्र प्रवर्तन के नाम से जाना जाता है। यदि पूछा जाए कि महात्मा बुद्ध ने सर्वाधिक उपदेश कहाँ पर दिए, कई बार पूछा गया है, तो महात्मा बुद्ध ने सर्वाधिक जो उपदेश दिया था वो श्रावस्ती में दिया था। ये पॉइंट मोस्ट इंपॉर्टेंट है। श्रावस्ती में सर्वाधिक उपदेश और सारनाथ में पहला उपदेश इन्होंने दिया था। और बात करें कि इन्होंने ज्ञान की प्राप्ति कहाँ पर की थी, तो बोध गया में इन्हें ज्ञान की प्राप्ति हुई थी, जिस घटना को संबोधि कहते हैं। बोध गया में ज्ञान की प्राप्ति हुई थी, जिस घटना को संबोधि कहते हैं। ये भी पॉइंट इंपॉर्टेंट है। अगला प्रश्न देखते हैं। हमारा अगला प्रश्न है, द्वितीय बौद्ध संगीति का आयोजन किस शासक ने किया था? तो देखिए कुल हमारे बौद्ध संगीतियाँ चार हैं। इसमें से बताना है कि हमारे जो द्वितीय बौद्ध संगीति हुई थी यह किस शासक के शासनकाल में हुई थी। पहला है अजातशत्रु, कनिष्क, अशोक मौर्य या फिर कालाशोक। तो सही आंसर क्या हो जाएगा? देखिए जो हमारी द्वितीय बौद्ध संगीति है यह किसके शासनकाल में हुई थी? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी कालाशोक। देखिए अगर आपको शासकों का क्रम याद है, वंश का क्रम याद है, तो आप कभी भी प्रश्न गलत नहीं करेंगे। देखिए हमारा पहला वंश है हर्यक वंश, और हमारी जो पहली संगीति हुई थी हर्यक वंश के शासक अजातशत्रु के समय में हुई थी।
दूसरा हमारा था हर्यक वंश के बाद आता है हमारा कालाशोक का, देखिए शिशुनाग वंश, और दूसरी बौद्ध संगीति हुई थी शिशुनाग के समय में, दो हमारा हो गया। इसके बाद हमारा आता है मौर्य वंश, जिसमें हमारे अशोक के समय में तीसरी बौद्ध संगीति हुई थी। आपको देखिए यहाँ से चारों याद हो जाएंगे। अशोक के समय में तीसरी बौद्ध संगीति हुई थी और उसके बाद जो हमारा आता है कनिष्क के समय में चौथी बौद्ध संगीति आयोजित की गई थी। तो ये चारों बौद्ध संगीति आपको याद रखनी है। अजातशत्रु के समय में पहली बौद्ध संगीति चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में हुई थी, दूसरी बौद्ध संगीति तीन सौ तिरासी ईसा पूर्व में हुई थी, तीसरी हमारी हुई थी दो सौ पचास ईसा पूर्व में, और चौथी जो बौद्ध संगीति हुई थी यह पहली शताब्दी में हुई थी। तो ये चारों आपको याद रखना है, यहाँ से बार बार प्रश्न पूछे गए हैं। अगला प्रश्न है, पाटलिपुत्र में आयोजित तृतीय बौद्ध संगीति परिषद का, बौद्ध परिषद का संरक्षक कौन था? यानी कि किसके समय में तीसरी बौद्ध संगीति हुई थी? देखिए मैंने अभी आपको बताया, पहली बौद्ध संगीति अजातशत्रु के समय में, दूसरी कालाशोक, तीसरी अशोक के समय में हुई थी। तो इस प्रश्न का सही आंसर क्या हो जाएगा? तीसरी अशोक के समय में हुई थी। समय की बात करें तो कब हुआ था? 250 ईसा पूर्व में, 250 ईसा पूर्व में। और बात करें कि कहाँ पर हुआ था, तो अशोक के समय में पाटलिपुत्र में जो है तीसरी बौद्ध, तृतीय बौद्ध संगीति पाटलिपुत्र में हुई थी। अगला प्रश्न देखते हैं, इस प्रश्न का हमारा ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, चतुर्थ बौद्ध संगीति का आयोजन निम्नलिखित में किसके समय में हुआ था? तो चौथी बौद्ध संगीति का आयोजन किसके समय में हुआ था? करेक्ट आंसर हो जाएगा कनिष्क के समय में। देखिए कनिष्क कुषाण वंश का शासक था, ये आपको याद रखना है, कनिष्क कुषाण वंश का शासक था। और इसके समय में पहली शताब्दी में जो है कुंडल वन में, आपको याद रखना है कुंडल वन में जो है यह चौथी बौद्ध संगीति का आयोजन किया गया था कुंडल वन में। अगर हम तीनों बौद्ध, चारों बौद्ध संगीति का अगर हम स्थान देखें तो देखिए पहली बौद्ध संगीति हमारी राजगृह में हुई थी, पहली बौद्ध संगीति राजगृह में हुई थी, दूसरी बौद्ध संगीति वैशाली में हुई थी, तीसरी हमारी हुई थी पाटलिपुत्र में और चौथी हुई थी कुंडलवन में। तो ये चारों आपको इस वीडियो में क्लियर हो गए हैं और यहाँ से अब कोई भी प्रश्न पूछा जाएगा तो आपका एक भी प्रश्न गलत नहीं होगा। अगला प्रश्न देखते हैं। देखिए हमारा अगला प्रश्न क्या है, पाटलिपुत्र में आयोजित तृतीय बौद्ध संगीति परिषद का संरक्षक कौन था? यानी कि जो तीसरी बौद्ध संगीति हुई थी यह किसके शासनकाल में हुई थी? तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? तीसरी बौद्ध संगीति अशोक के शासनकाल में हुई थी। किसके शासनकाल में? अशोक के शासनकाल में 250 ईसा पूर्व में। देखिए अशोक ने 261 में कलिंग का युद्ध लड़ा था, दो सौ इकसठ ईसा पूर्व में, और कलिंग के युद्ध के बाद ही इसने बौद्ध धर्म को स्वीकार कर लिया और इसके बाद 250 ईसा पूर्व में जो है अशोक ने पाटलिपुत्र में बौद्ध संगीति, तीसरी बौद्ध संगीति का आयोजन किया था। अगला प्रश्न देखते हैं, बिहार महान धार्मिक केंद्र है किसके लिए? सिखों के लिए, धर्मावलंबियों के लिए, जैन और बौद्ध के लिए, या फिर इनमें से सभी के लिए?
देखिए, जो बिहार है वो सिखों के लिए भी धार्मिक केंद्र है, जैन बौद्ध के लिए भी धार्मिक केंद्र है और धर्मावलंबियों के लिए भी। तो इस प्रश्न का हमारा ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। जो बिहार है वो इन सभी के लिए धार्मिक केंद्र है, क्योंकि सिखों के दसवें गुरु गोविंद सिंह का जन्म भी बिहार की राजधानी पटना में हुआ था, इसलिए सिखों का धार्मिक केंद्र है। जैन और बौद्ध धर्म का केंद्र तो बिहार पहले से ही रहा है, तो हमारा ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी बात बौद्ध तथा जैन में समान नहीं है? बौद्ध धर्म तथा जैन धर्म में कौन सी बात समान नहीं है? तो सही आंसर हो जाएगा आत्मा दमन। देखिए, जो आत्मा दमन का बात है दोनों में समान नहीं है। करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न है, महावीर यानी कि महावीर स्वामी की मृत्यु निम्नलिखित में से किस नगर में हुई थी? महावीर स्वामी जो कि जैन धर्म के चौबीसवें तीर्थंकर थे। महावीर स्वामी जैन धर्म के चौबीसवें तीर्थंकर थे। इन्हें जैन धर्म का वास्तविक संस्थापक माना जाता है। इनकी मृत्यु कहाँ पर हुई थी? राजगीर में, समस्तीपुर में, पावापुरी या फिर रांची में? तो सही आंसर क्या हो जाएगा? देखिए, महावीर स्वामी की जो मृत्यु हुई थी वह पावापुरी में हुई थी। ऑप्शन नंबर सी पावापुरी इस प्रश्न का बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। महावीर स्वामी जैन धर्म के चौबीसवें तीर्थंकर थे और इन्हें जैन धर्म का वास्तविक संस्थापक माना जाता है। अगला प्रश्न है, जैन धर्म के प्रवर्तक महावीर स्वामी का जन्म कहाँ पर हुआ था? जैन धर्म के प्रवर्तक महावीर स्वामी का जन्म कहाँ हुआ था? वैशाली, पाटलिपुत्र, मगध या फिर कुंडग्राम में? तो सही आंसर क्या हो जाएगा? महावीर स्वामी का जो जन्म हुआ था वह कुंडग्राम में हुआ था। ऑप्शन नंबर डी इस प्रश्न का बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस नगर में जापानियों ने विश्व शांति स्तूप का निर्माण कराया था? यानी कि निम्नलिखित में से किस स्थान पर जापानियों ने विश्व शांति स्तूप का निर्माण कराया था? देव में, बोधगया में, गया या फिर राजगीर में? तो इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा राजगीर। जापानियों ने राजगीर में जो है विश्व शांति स्तूप का निर्माण कराया था। इसके अलावा हम देव देव की बात करें, देखिए जो देव नामक स्थान है यहाँ पर एक सूर्य मंदिर है, तो यह देव के सूर्य मंदिर के लिए प्रसिद्ध है। बोध गया में ही महात्मा यानी कि गौतम बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति हुई थी, इसलिए बोध गया जो है यह भी प्रसिद्ध है। अगला प्रश्न देखते हैं, जैन धर्मावलंबियों का मुख्य तीर्थस्थल कौन सा है? जैन धर्मावलंबियों का मुख्य तीर्थस्थल कौन सा है? पावापुरी, पारसनाथ, वैशाली या फिर ये सभी? तो देखिए जो ये सभी स्थान हैं ये जैन मतावलंबियों के लिए, धर्मावलंबियों के लिए मुख्य तीर्थस्थल है। ऑप्शन नंबर डी जो हमारा इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, बिहार में लगनी राग किस अवसर पर गाया जाता है? बिहार में लगनी राग किस अवसर पर गाया जाता है? दिवाली के समय में, जन्मोत्सव पर, अंतिम संस्कार के समय या फिर विवाह के समय में? तो देखिए जो बिहार में लगनी राग है यह विवाह के समय में गाया जाता है। ऑप्शन नंबर डी इस प्रश्न का बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा।
अगला प्रश्न है, प्रख्यात कवि विद्यापति कहाँ के निवासी थे? देखिए विद्यापति एक प्रख्यात कवि थे और यह कहाँ के निवासी थे? सही आंसर क्या हो जाएगा? ये मिथिला के निवासी थे। देखिए इन्होंने मिथिला भाषा में काफ़ी रचनाएं लिखी हैं। इनकी प्रमुख रचना क्या है? इनकी प्रमुख रचना में हमारे देखिए पदावली इनकी प्रमुख रचना है, कीर्तिलता इनकी प्रमुख रचना है, कीर्तिलता और कीर्ति पताका जो है इनकी प्रमुख रचनाएं हैं, कीर्तिलता, कीर्ति पताका। तो विद्यापति को बिहार का महाकवि भी कहा जाता है, तो इनका नाम आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अगला प्रश्न है, बिहार में फाग राग के गीतों की रचना किसने की थी? जो बिहार में फाग राग है इसके गीतों की रचना किसने की थी? तो सही आंसर हो जाएगा option number A Naval Kishore Singh ने। नवल किशोर सिंह ने जो बिहार में फाग राग गाया जाता है उसकी रचना की थी नवल किशोर सिंह। ऑप्शन नंबर हमारा ए करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, बिहार में मुख्यतः मिथिला व दरभंगा जिलों में लगनी राग किस समय पर गाए जाते हैं? तो सही आंसर हो जाएगा विवाह के समय में। ऑप्शन नंबर सी जो लगनी राग हैं वह विवाह के समय में गाए जाते हैं। अगला प्रश्न है, बिहार में पहली जनशताब्दी एक्सप्रेस रेलगाड़ी का शुभारंभ कब हुआ था? तो बिहार में पहली जनशताब्दी एक्सप्रेस रेलगाड़ी का जो शुभारंभ हुआ था कब हुआ था? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी 19 जून 2002 को। बिहार में 19 जून 2002 को पहली बार जनशताब्दी एक्सप्रेस जो ट्रेन है इसका शुभारंभ बिहार में किया गया था। ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, बिहार राज्य के किस जिले को साक्षरता में उत्कृष्ट होने पर सत्येन मिश्रा साक्षरता पुरस्कार के लिए चुना गया था? सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी मुजफ्फरपुर को। इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी मुजफ्फरपुर। अगला प्रश्न है, बिहार में जयप्रकाश नारायण अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान किस शहर में है? तो बिहार में जयप्रकाश नारायण अखिल भारतीय जो आयुर्विज्ञान संस्थान है वह बिहार की राजधानी पटना में स्थित है। ऑप्शन नंबर डी इस प्रश्न का बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। और हमारा आज का अंतिम प्रश्न है कि अशोक चक्र प्राप्त करने वाले बिहार के प्रथम व्यक्ति कौन थे? अशोक चक्र प्राप्त करने वाले बिहार के प्रथम व्यक्ति कौन थे? सही आंसर हो जाएगा option number D Randhir Verma. Randhir Verma Ashok चक्र प्राप्त करने वाले बिहार के पहले व्यक्ति थे। तो दोस्तों ये थे बीस प्रश्न जो कि आपको रोज़ दिए जाते हैं। आपने कितने प्रश्न सही किए मैं ज़रूर बताइएगा। अगर आपने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो पसंद आया तो इसे जरूर शेयर कर दीजिएगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।